नमस्कार, आप देख रहे हैं Desh Rojana और मैं हूं बेनजीर हाशमी। बुलेटिन में शुरुआत करते हैं पहले खास सुर्खियों के साथ, फिर बात करते हैं हरियाणा की ताज़ा और खास खबरों की। गुजरात में भारी बारिश, बाढ़ से अब तक हुई उनचास लोगों की मौतें, वहीं हिमाचल में 119 सड़कें बंद, तो राजस्थान में तीन दिन भारी बारिश की चेतावनी। छत्तीसगढ़ तेलंगाना बॉर्डर पर मुठभेड़ में छह नक्सली हुए ढेर, इनमें से दो महिलाएं भी शामिल, शव और हथियार को किया गया बरामद, दो दिन पहले भी मारे गए थे नौ नक्सली। तेलंगाना के जैनूर में रेप मर्डर की कोशिश करने पर आदिवासियों ने किया जोरदार प्रदर्शन, धार्मिक स्थल पर किया गया पथराव, दुकानें जलाई गईं, पुलिस ने इंटरनेट बंद कर लगाया कर्फ्यू। मुंबई के मलाड में हुआ बड़ा हादसा, निर्माणाधीन बिल्डिंग का स्लैब गिरने से दो मजदूरों की हुई मौत, जबकि दो गंभीर घायल, तो वहीं चार मजदूर अंदर फंसे होने की आशंका, मौके पर राहत और बचाव कार्य जारी। कासगंज के वकील मोहिनी की नहर में तैरती मिली डेड बॉडी, तीन सितंबर को कोर्ट से लापता हुई थी चालीस वर्षीय महिला अधिवक्ता, बेरहमी से कर दी गई हत्या। एक बार फिर राजस्थान कोटा से आत्महत्या का मामला आया सामने, छात्र ने पंखे से लटक कर दी अपनी जान। हरियाणा विधानसभा चुनाव की पहली लिस्ट जारी होने पर पार्टी में मची भगदड़, देश की चौथी सबसे अमीर महिला की भाजपा से बगावत, टिकट कटा तो सावित्री जिंदल ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का किया ऐलान। तो ये थी दिन भर की ताज़ा सुर्खियां। अब बात करते हैं हरियाणा की बड़ी और खास खबरों की। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी की पहली सूची जारी होने के साथ ही पार्टी में भगदड़ मच गई है। दरअसल बुधवार शाम को सड़सठ उम्मीदवारों की लिस्ट जारी होने के कुछ ही मिनटों में सोशल मीडिया पर एक के बाद एक पार्टी पदाधिकारियों के इस्तीफे गिरने शुरू हो गए। वहीं कई विधानसभाओं में पार्टी के खिलाफ बगावत दिखी। आपको बता दें, रणजीत चौटाला ने समर्थकों की मीटिंग बुलाई और वे निर्दलीय ही चुनाव मैदान में उतरेंगे, इसके लिए ऐलान कर चुके हैं। हालांकि वे कांग्रेस के भी संपर्क में रहे हैं। इसके अलावा टिकट कटने के बाद रतिया के भाजपा विधायक लक्ष्मण नापा ने भी इस्तीफा दे दिया है, जो अब कांग्रेस पार्टी ज्वाइन करेंगे। वहीं रोहतक के महम से भाजपा के कैंडिडेट रहे शमशेर सिंह खड़खड़ा और सोनीपत के जिला उपाध्यक्ष संजीव वलेचा और भाजपा किसान मोर्चा चरखी दादरी के जिला अध्यक्ष विकास उर्फ बल्ले चेयरमैन भी पार्टी से अलविदा कह चुके हैं। सोनीपत से कविता जैन भी बगावत पर उतर आई हैं और उन्होंने भी निर्दलीय चुनाव लड़ने की तैयारी कर ली है।
haryana में आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। वहीं ऐसे में राजनेताओं का नॉमिनेशन करने का दौर शुरू हो गया। आपको बता दें, इस कड़ी में haryana के पूर्व डिप्टी मुख्यमंत्री और उचाना कला विधानसभा सीट से जजपा प्रत्याशी dushyant chautala ने नामांकन किया है। वहीं इस दौरान उन्होंने कहा कि haryana में त्रिशंकु विधानसभा होगी और जजपा का प्रतीक चिन्ह चाबी ताला खोलेगी। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि हम haryana को एक युवा सरकार देंगे, जिसके लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं। बताते चले कि जननायक जनता पार्टी व आज़ाद समाज पार्टी के गठबंधन ने प्रत्याशियों की पहली सूची भी जारी कर चुके हैं। इस सूची में dushyant chautala का नाम भी शामिल था। वे उचाना कला विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। वहीं haryana विधानसभा चुनाव में बीजेपी को हराने के लिए कांग्रेस ने जंबो गठबंधन प्लान तैयार कर लिया है। दरअसल इसके लिए कांग्रेस आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन करने जा रही है। बता दें, इसके अलावा कांग्रेस सीपीआई, सीपीएम, एसपी और एनसीपी को भी साथ में लाने की तैयारी कर रही है। वहीं पार्टी सूत्रों की माने तो आपको छोड़कर इन पार्टियों को haryana में कांग्रेस एक एक सीट दे सकती है। साथ में ये भी बताते चले कि आप सांसद राघव चड्ढा की haryana कांग्रेस प्रभारी दीपक बावरिया से बुधवार को सीट शेयरिंग पर मीटिंग हो चुकी है। वहीं आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन पर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के कहने पर बातचीत शुरू हुई है। साथ ही ये भी बता दें कि बावरिया ने ये स्पष्ट कर दिया है कि आपको सिंगल डिजिट में सीट दी जा सकती है। इस पर अभी बातचीत चल रही है। अगर समझौता हो गया तो ठीक है, अन्यथा दो दिन बाद स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। haryana विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने पहली सूची जारी कर दी है, जिसके बाद भाजपा के नेताओं में नाराजगी दिख रही है, जिस पर पूर्व गृह मंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का एक बयान सामने आया। दरअसल भाजपा में फैली बगावत को लेकर अनिल विज ने कहा कि छोटी मोटी नाराजगियां होती रहती हैं, लेकिन उन्हें भी मना लिया जाएगा। साथ ही विज ने कांग्रेस द्वारा पहलवान विनेश फोगाट को टिकट दिए जाने पर तंज कसते हुए कहा कि अगर विनेश फोगाट देश की बेटी से कांग्रेस की बेटी बनना चाहती है तो इसमें भाजपा को कोई ऐतराज नहीं है। वहीं विज ने बजरंग पुनिया को भी कांग्रेस द्वारा टिकट दिए जाने की अटकलों पर कहा कि कांग्रेस तो पहले दिन से ही इन खिलाड़ियों को अपने पक्ष में करना चाह रही थी और उनके उकसाने से ही आंदोलन चला, नहीं तो खिलाड़ियों का मुद्दा पहले ही सुलझ सकता था। आपको बता दें कि haryana विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा द्वारा जारी की गई पहली सूची के बाद टिकट न मिलने से पार्टी में फैली नाराजगी पर अनिल विज ने कहा कि 90 सीटों का चुनाव है। बताते चले, नेताओं के इस्तीफे पर पूछे गए सवाल पर विज ने कहा कि सभी नाराज नेताओं को समझाने का काम किया जाएगा और सुनिश्चित किया जाएगा कि पार्टी में कोई असंतोष न रहे।
वहीं भाजपा ने कल बुधवार को 90 विधानसभा सीटों में से सड़सठ उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करते हुए, जिनमें भाजपा ने देश की चौथी सबसे अमीर महिला सावित्री जिंदल का टिकट काट दिया। इसके खिलाफ सावित्री जिंदल ने बगावत कर दी है, जिसमें हिसार से सावित्री जिंदल का नाम लिस्ट में ना होने पर उनके समर्थक भड़क उठे हैं और गुरुवार सुबह जिंदल हाउस पहुंचकर हंगामा करने लगे। उन्होंने मांग की है कि सावित्री जिंदल निर्दलीय चुनाव लड़े और तो और उनकी मांग पर ही हिसार सीट से निर्दलीय चुनाव लड़ने का सावित्री जिंदल ने ऐलान भी कर दिया है। खास बात यह है कि सावित्री जिंदल मशहूर उद्योगपति व कुरुक्षेत्र से बीजेपी सांसद नवीन जिंदल की माता हैं। हिसार सीट पर उनका मुकाबला भाजपा के मंत्री कमल गुप्ता से होगा। जिंदल परिवार की मुखिया एवं जिंदल समूह की चेयरपर्सन सावित्री जिंदल देश में चौथे नंबर पर सबसे अमीर महिला भी है। तो ये थी दिन भर की कुछ ताज़ा सुर्खियों के साथ हरियाणा की खास खबरें। कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Desh Rojana. नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।